हेलो फ्रेंड्स, हाय। आज का टॉपिक है मेरा hair color, क्योंकि हम सभी जो बिगनर होते हैं, जो पहली बार कलर लगाते हैं, तो हम लोगों को काफ़ी प्रॉब्लम होती है कि कौन सा कलर सिलेक्ट करें और कौन से बालों को कौन सा कलर चाहिए। तो जब लगाने लगते हैं तो हम लोगों को पता चल जाता है हमारी स्किन पर ये सूट करेगा। जो फर्स्ट टाइम यूज करते हैं उनको काफ़ी प्रॉब्लम होती है। तो अभी मैं पूरे वीडियो में बताऊंगी कि कौन सा कलर कौन से बालों पर सिलेक्ट करें। दूसरा कि आपको कलर लगाते वक्त क्या-क्या प्रॉब्लम आती हैं, जैसे ईचिंग होना, जलन होना और सेंसिटिव स्किन होती है उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है hair colour लगाते वक्त। तो इसलिए मैं आजकल सभी के बाल जनरली ज़्यादातर सफ़ेद हो जाते हैं तो सब वाइट होते हैं, तो कलर हम सभी लगाते हैं। तो ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा मुझे भी हुई है, इसलिए मैंने सोचा एक वीडियो इस पर बना दूं ताकि आप लोगों को थोड़ा सा आराम रहे, थोड़ा सा हेल्प मिले इस वीडियो से hair colour सिलेक्ट करते वक्त और लगाते वक्त क्या प्रॉब्लम होती है। देखिएगा मेरे साथ पूरा वीडियो। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो प्रॉब्लम आती है कि जब हम पहली बार कलर यूज करते हैं तो कौन सा कलर यूज करें, क्योंकि मार्केट में आप देख रहे हैं मेरे पास ये इतने सारे hair colour रखे हैं। ये देखिए मैं आप लोगों के लिए ख़रीद के लाई हूँ कि कौन सा कलर सिलेक्ट करें। तो सबसे पहले सबसे अच्छा होगा आप अपना hair colour सिलेक्ट करने से पहले आप या तो हो सके तो अच्छे प्रोफेशनल पार्लर में जाएं और एक प्रोफेशनल हेयर जो हेयर वाले जो होते हैं हेयर के बारे में पूरी तरह से जानते हैं, जो पूरा है, हेयर सैलून है जो, उनसे बात करिएगा। तो हेयर पार्लर में जाइए तो पूरी तरीके से वो आपके बालों को देख के आपका टेक्सचर बताएंगे कि आप कौन सा hair colour आप पर सूट करेगा। ये नहीं कि आप मार्केट में जाएं कोई भी अच्छा लगे आप ले लें। अच्छा होगा आप पार्लर में जो ये बार्बर शॉप पे जो पार्लर में है तो वो लोग बताएंगे आपको, जो प्रोफेशनल हैं, जिनको अच्छी नॉलेज है हेयर के बारे में, उनसे ही ज़रूर मतलब एक परामर्श लें, उनसे ज़रूर बात करें और एक बार उन्हीं से लगवाएं, ताकि आपको पता चल जाएगा hair colour कौन सा आपको यूज करना है। वैसे तो मार्केट में बहुत सारे हैं। दूसरा, अगर आप नहीं जा सकते हैं, पार्लर नहीं जाना चाहते हैं, तो आप देखिए मेरी तरह से आप इस तरह से देख रहे हैं, ये स्टिक्स का है, ये देखिए ये लोरियल का है, ये गार्नियर का है, मैं इतने सारे hair colour लेके आई, ये डॉक्टर बत्राज का है। तो ये देखिए, तो ये आप छोटे-छोटे पाउच लीजिएगा। आपको पता नहीं है ना कौन सा कलर आप पे सूट करेगा या आपके बालों पे टेक्सचर कौन सा है, क्योंकि अगर आप गलत कलर यूज करेंगे आप अपने, तो आपको बहुत ज़्यादा जलन होगी और बहुत ज़्यादा खुजली होगी आपके बालों में, बहुत ज़्यादा ईचिंग होगी और ये कलर आपकी आँखों पर, आई साइड पे भी इफेक्ट डालते हैं। तो अच्छा होगा तो सही से चेक करें। तो आप घर पे कैसे चेक कर सकते हैं कि ये जैसे ये hair colour लिया आपने, ये ये इस टाइप से दो आते हैं। किसी कांच के ही बाउल में आप मिक्स करें, इन दोनों को बराबर बराबर मिक्स करें और फिर या तो यहाँ पे लगाएं ये, और या फिर ये कान के पीछे यहाँ पे। अगर आपको जलन नहीं हो रही है तो ही आप यूज करें। अच्छा, मान लो आपने ये यूज कर लिया तो आपको ठीक नहीं लग रहा है तो आप दूसरा छोटा पाउच लीजिए। जैसे मान लो ये है, ये मैंने बड़ा नहीं लिया बल्कि एक छोटा लिया है, तो आप इस इसको भी, ये भी छोटा है तो इसको भी, अच्छा इसका थोड़ा सा अलग है मेथड। इसको क्या बोलते हैं, इसमें ये जेली जैसा ये ये भी मिल लास्ट में एक तरह से कंडीशनर समझिए, ये hair color लगा, दोनों मिला लें, मिक्स कर लें, सभी में इसी तरीके से निकले। कोई भी आप hair colour निकलेंगे लेंगे तो बस ये छोटा होगा तो कम प्राइस का होगा। तो अगर आपको सूट नहीं कर रहा है तो आप उसको क्या डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, फेंक सकते हैं, आप दूसरा ले सकते हैं। तो आप सिलेक्ट खुद अगर कर रहे हैं घर पे तो ऐसे चेक कर सकते हैं, तो कम पैसे भर वेस्ट होंगे और आपको पता चल जाएगा हमारे बालों पे कौन सा कलर यूज मतलब सही हो रहा है, परफेक्ट हो रहा है। और ये दोनों कलर मिक्स करने के बाद और फिर इसको इस तरह से ये लगाने से इसकी शाइन बहुत अच्छी आती है। इस तरह से पाउच निकलता है। अच्छा, इसमें इसमें नहीं निकला, इस इसमें नहीं आया है और इसके अंदर ये निकला है। तो आप इस तरह से इन दोनों को रखिए, लगाइए, में मिक्स करिए और फिर आप इसको बाद में जब वॉश करते हैं आधा घंटे बाद या पैंतालीस मिनट बाद, तो आप इसको, इससे क्या शाइन बहुत अच्छी आती है। और इनके जो कंडीशनर होते हैं, ऐसे ही गार्नियर में भी है, इस इनके कंडीशनर जो भी आते हैं, देखिए ये तो ये मैं लगाती हूँ इनके, इसके अंदर तो ग्लव्स भी आएंगे और यहाँ पे इसमें वो भी है, ये इस तरह से इसमें ये कंडीशनर है। तो जब भी hair color का लगाएं और ये इसमें ये ग्लव्स निकले तो आपके हैंड भी ख़राब नहीं होंगे, फिंगर्स वगैरह तो ब्लैक नहीं होंगे। तो इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं। तो सबसे जो बताने वाली बात यह है कि आप छोटे पाउच लें और उनको पहले यहाँ पे लगाएं या फिर कान के पीछे लगाएं और फिर जब आपको ठीक लगे तब आप सर में लगाएं। अच्छा, और कलर आप जो आपको कोशिश करें बर्गर नेचुरल कलर देना है तो आप बर, बरगंडी ले सकते हैं अगर थोड़ा सा रेड चाहिए आपको, या फिर नेचुरल ब्राउन, देखिए ये नेचुरल ब्राउन दिया, डार्क ब्राउन लें, ये देखिए ये डार्क ब्राउन ले सकते हैं, या अभी मैंने ये अभी ये वाला मैंने कलर या यूज किया है ये ब्राउन। तो अगर ऐसे बाल चाहिए आपको तो ये ब्राउन, तो डार्क ब्राउन, ब्राउन और या फिर नेचुरल ब्लैक, ये तीन कलर एकदम नेचुरल लुक देते हैं। अगर आपको बालों का नेचुरल लुक चाहिए तो इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं।
दूसरा, ये जब भी आप hair color आपको बहुत ज़्यादा मतलब आप नहीं लगा पा रहे, जलन हो रही है, तो आप जब भी सर धोएं तो सर धोने के बाद नॉर्मल सर हेड वाश ना करें। आप सर जब भी धोएं तो शैम्पू के शैम्पू ज़रूर लगाएं, और हो सके जिस कंपनी के, जैसे मान लीजिए आप गार्नियर यूज कर रहे हैं तो गार्नियर का शैम्पू लें, उसी का कंडीशनर यूज करें, तो उससे क्या होगा, आपके जो कलर है काफ़ी टाइम तक स्टेबल रहेगा, रुका रहेगा, जल्दी निकलेगा नहीं। ऐसे ही आप इसका, जैसे आप मान लो लोरियल यूज कर रहे हैं तो इसी के आप कलर यूज करें और इसी के आप शैम्पू यूज करें। और इस इसका एक प्रोटेक्टर भी आता है इसमें लोरियल में, वो कलर को काफ़ी टाइम तक स्टेबल रखता है जब तक आपके नए बाल नहीं उगते हैं। और ये पुराने बालों को ऐसा नहीं कि आपने एक बार धोया तो वॉश किया निकल गया। तो ये चीज़ों का जब फर्स्ट टाइम करें तो इन चीज़ों को ध्यान रखें तो आपको प्रॉब्लम ऐसी नहीं आएगी। और शैम्पू ज़रूर करें, शैम्पू कलर लगाने के बाद शैम्पू करें, उसके बाद के वो कंडीशनर करें, इससे बाल शाइनी ग्लॉसी और बहुत अच्छा लुक देंगे। और क्योंकि कलर शैम्पू, कई लोग शैम्पू नहीं लगाते हैं, वो सोचते हैं कि कलर जल्दी निकल जाएगा तो हम सादा पानी से सर वाश कर लेते हैं। अच्छा, दूसरी बात और तीसरा, ये शैम्पू अभी रह ही गया बताने के लिए मुझे, ये डॉक्टर बत्रा का। अच्छा, जिनकी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव स्किन है, अच्छा ये जितने भी मैंने कलर बताए अमोनिया फ्री बताए, लेकिन आप ज़रा बारीकी से जब देखेंगे तो आपको हर कलर में फ़र्क दिखेगा। आप एक एक कलर आप मेरी तरह लेके आए, फिर आप चेक करें तो आपको फ़र्क दिखेगा। जैसे मान लीजिए ये कलर लगाएंगे तो आपको ऐसा लगेगा जैसे सर में धूल हो गई है, सर में वैसा लगेगा थोड़ा सा, पता नहीं अजीब सा, थोड़ा सा कलर वैसा लगे, एकदम ब्लैक सा, नेचुरल लुक नहीं आएगा, या यूँ कर लीजिए उतनी शाइनिंग नहीं है। उसके बाद ये वाला कलर, लेकिन ये सस्ता पड़ता है, प्राइस के अकॉर्डिंग ये सस्ता पड़ता है, तो आप ये ज़्यादा ले सकते। ये मीडियम रेंज है इसकी, इसकी ज़्यादा कॉस्टली नहीं है। ये अभी पड़ा है मेरा एक सौ अस्सी का है। ये बड़ा वाला ट्यूब है, आप देख रहे हैं इतना बड़ा है, ये कम से कम ये जितने बड़े मेरे बाल हैं वो तीन बार आप यूज कर सकते हैं। ये बड़ा वाला है एक सौ अस्सी का, अगर होलसेल अगर कहीं मार्केट में लेंगे तो आपको और सस्ता पड़ जाएगा ये। अच्छा, ये है एक सौ निन्यानवे का, ये लोरियल का। ये देखिए, ये आपका अगर मेरे कितने बड़े बाल हैं तो आप सिर्फ एक बार यूज कर सकते हैं, तो ये इस तरीके से है। अच्छा, ये डॉक्टर बत्राज का है, ये जेंट्स लेडीज़ दोनों लगा सकती हैं। इसकी दवाई मैं कम से कम दस साल से यूज कर रही हूँ। जिनकी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव स्किन है उनके लिए ये बहुत लाइट कलर है, बहुत लाइट कलर है और बस थोड़ा कॉस्टली ज़रूर है क्योंकि ये आया है टू नाइन्टी नाइन यानी थ्री हंड्रेड का। ये देखिए आप देख रहे होंगे ये करीब टू नाइन्टी नाइन का है, तो ये थ्री हंड्रेड का आपका पड़ रहा है। डार्क ब्राउन है, लाइट बहुत है और बहुत अच्छा है। तो अगर बहुत ज़्यादा जिनको प्रॉब्लम है hair color लगाने में तो आप ये ज़रूर पहले ट्राई करें।
और ये कलर शाइनी ग्लॉसी जैसे इसमें लिखा है, ये लगाने के बाद बहुत शाइन आती है, बहुत ग्लॉसी होता है ये कलर। अच्छा, अब ये तो hair color की बात हो गई। अब जो प्रॉब्लम आती है hair colour में कि सबसे ज़्यादा हमने सुना है, सभी लोग बोलते हैं अक्सर कि मैं hair colour लगाई तो बहुत ज़्यादा खुजली होती। तो जब भी आप hair colour लगाएं तो सबसे पहले जैसे ये है जगह है, यहाँ पे पेट्रोलियम जेली या मॉइस्चराइज़र आप ज़रूर लगाएं। थोड़ा सा फिंगर में लें और यहाँ पे थोड़ा सा ये ये पूरा यहाँ से, क्योंकि यहाँ से ही शुरुआत होती है, ये पूरा ये ये फोरहेड इससे लेके यहाँ तक पूरा मॉइस्चराइज़र लगा दें। मॉइस्चराइज़र या पेट्रोलियम जेली कुछ नहीं है तो कोकोनट ऑयल लगा लें, पर यहाँ ज़रूर लगाएं। दूसरा, आपको कोशिश करें कि आप अगर आपको जलन होती है तो ये सब जो भी मैं बता रही हूँ, जिनको hair colour लगाने से प्रॉब्लम है उनके लिए टिप्स हैं जो आपको काफ़ी हेल्पफुल होंगे, क्योंकि मैंने ये सब ट्राई किए और मुझे काफ़ी अच्छे लगे, मुझे काफ़ी राहत मिली है उनसे, तो आपको भी काफ़ी राहत मिलेगी, काफ़ी बेनिफिट होगा। तो आप अगर जब भी कल तो पेट्रोलियम जेली लगा लें सबसे पहले एक दो। दूसरा, hair colour मान लो आप लगाने जा रहे हैं तो संडे को आप हेयर वॉश करें और कम से कम मंडे और ट्यूसडे छोड़ दें, वेडनेसडे को आप hair colour लगाएं। उससे क्या होगा, थोड़ा सर आपका वैसा हो जाएगा, पोर्स जो हैं आपके सर के जो बालों के वो खुले नहीं होंगे, बंद हो जाएंगे, थोड़ी सी डस्ट हो जाएगी। उससे क्या होगा, आपको ये hair colour जब भी लगाओगे तो आपको कोई जलन नहीं होगी, कोई इचिंग नहीं होगी, कोई खुजली नहीं होगी। तो ये आप ज़रूर एक बार ट्राई करें। तो दो एक दिन बाद आप कलर लगाएं, लेकिन हेयर ऑयल ना लगाएं। जब भी hair colour यूज कर रहे हैं कभी भी ऑयल लगा हुआ सर नहीं होना चाहिए। तो एक तो ऑयल ना लगा हुआ हो, एक दो दिन के बाद आप लगाएं hair colour तो आपको बिल्कुल नहीं। तीसरी टिप्स है कि जब आप हेयर वॉश करते हैं कलर के, जो कलर लगाने के बाद, तो आप ठंडे पानी से हेयर वॉश करें, क्योंकि आप hair colour करने से पहले आप हेयर वॉश कर चुके होंगे तो डस्ट वगैरह जो गंदा आपका सर है वो पूरा तरह क्लीन हो चुका होगा। और hair colour के बाद जब आप सर धोते हैं तो ठंडा पानी जब यूज करेंगे, चाहे भले ही सर्दियां हों, तो आप ठंडे पानी से ही सर धोएं। एकदम ठंडा ना लें, थोड़ा सा वैसा ले लें अगर ज़्यादा सर्दी है तो, लेकिन गर्मियों में तो बिल्कुल ठंडा पानी लें। उससे क्या होगा, आपको बिल्कुल खुजली नहीं होगी। आप कहेंगे कि बहुत अच्छे आपको टिप्स मैंने दिए, ये बिल्कुल भी जलन नहीं होगी, आप ठंडे पानी से सर धोएं। और कलर चुनते वक्त ये ध्यान है। अच्छा, तीसरी बात जो बोलते हैं hair colour लगाने से कि वो हेयर फॉल होता है, तो ये इसीलिए होता है, आपके बालों का जो टेक्सचर है और hair colour का वो सबका अलग-अलग होता है। तो आप जब भी लगाएं तो पूरी तरह से कॉन्शियस होके, अलर्ट होके, चेक करके ही कलर लगाएं, ताकि आपके हेयर फॉल ना हो। अच्छा hair colour यूज करें, कोई भी कलर यूज ना करें। दूसरी, ये देखिए, ये मैं मेहंदी लेके आई हूँ। कुछ लोग इस टाइप की मेहंदी लगाते हैं या ग्रीन हरी मेहंदी लगाते हैं, जबकि ये मेहंदी सिर्फ हाथों के लिए ही होती है, जो कुछ लोग सर में लगाते हैं। इससे काफ़ी प्रॉब्लम होती है। Hair color लगाने से क्या, हेयर मेहंदी, ये मेहंदी कोई भी मेहंदी लगाएंगे आप, ऐसे कई लोग लगाते हैं, बड़े बुजुर्ग अक्सर ज़्यादातर देखा गया, आजकल के जनरेशन तो नहीं लगाती है, पर उनके लिए भी मैं कहूँगी कि वो अक्सर शिकायत करते हैं कि मेरे बाल झड़ रहे हैं। तो बाल झड़ने का कारण यही है। मेहंदी क्या होती है, जब भी आप बालों में लगाएंगे तो मेहंदी सूख सूख जाती है, चिपक जाती है बालों में, तो वो जब ही निकलती है जब आपके बाल ही निकलते हैं, यानी आपके बालों को, आपके स्कल जो पोर हैं ये, ये सर, तो मेहंदी यहाँ चिपक जाती है। जब वॉश करेंगे तो आप कस के रगड़ेंगे और मेहंदी छुड़ाने के लिए, और तो मेहंदी कितना भी आप वॉश करें मेहंदी रह ही जाती है बालों में और चिपक जाती है। और फिर जब और उससे क्या होता है, एक आध दिन जब मेहंदी लगी रहती है तो वो आपके बालों को, जड़ों को, रूट्स को वीक कर देती है। फिर क्या होता है, बाल के साथ में ही मेहंदी निकलती है, आपके बाल भी निकल आते हैं और तब वो मेहंदी निकलती है। तो ये ऐसी मेहंदी यूज ना करें, ये आपके लिए हार्मफुल होती है उस समय, और बालों को ये ड्राई करती है। मेहंदी आप कोई भी लेंगे, आपके बाल ड्राई होंगे, आपका नेचुरल मॉइस्चर ख़त्म हो जाएगा। तो नेचुरल मॉइस्चर को रोकने के लिए अच्छे hair colour यूज करें, आप सस्ते hair colour ना यूज करें। अब अभी और ये थर्ड है, ये देखिए आप इस टाइप के भी अब चले हुए हैं, ये शैम्पू, शैम्पू, ये hair colour, hair colour with shampoo, कि आप लिख कहने को तो इसमें पाँच मिनट है, पर हाँ पंद्रह मिनट लगाने के बाद ये कलर असर देते हैं। ज़्यादा देर आपको ज़्यादा डार्क चाहिए तो ज़्यादा देर तक रखें, अगर हल्का चाहिए और जल्दी है तो आपकी ये इस तरीके से ये शैम्पू अभी मार्केट में आ गए हैं, तो आप छोटे से पाउच से आप ट्राई कर सकते हैं, पता चल जाएगा आपके बालों को सूट कर रहे हैं या आपकी स्किन को सूट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो इस तरीके से भी आप ले सकते हैं। तो मैंने आपको बहुत अच्छे टिप्स दिए हैं, I hope आपको पसंद आए हों, क्योंकि ये प्रॉब्लम सभी को होती है, इसलिए मैंने आपके लिए वीडियो बनाया। और देखने के लिए thank you, और मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you, bye.